Hello everyone, welcome back to my channel. This is Reetik और आप देख रहे हैं D.U commerce. तो गाइज़ एक छोटा सा अपडेट है अगेन, जो लास्ट वीडियो थी हमारे चैनल पर वो मेरे को डिलीट करनी पड़ी है because जो नोटिस आया था D U की तरफ से डुएट को लेकर, उसमें कुछ एम्बिग्यूटी थी, तो इस वजह से उन लोगों ने रिवाइज़ किया है नोटिस और अब आपको प्रॉपर नोटिस देखने को यहाँ पर मिलेगा। तो जब आप लोग एडमिशन साइट पर जाओगे डुएट की, D U की admission dot U O D dot A C dot in पर, तो वहाँ पर आपको DUET PG के लिए एक इन्फॉर्मेशन मिलेगा, एक नोटिस मिलेगा। इसको आपको क्लिक करना है। अगेन आपने वो ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा होगा, I know that, but again आपको यहाँ पर क्लिक करना है ताकि आप लोग रिवाइज्ड नोटिस देख पाओ। तो अब रिवाइज्ड नोटिस उन लोगों ने यहाँ पर डाला है जिस पे पिछली बार साइन नहीं थे, बट अब एडमिशन डीन के साइन है यहाँ पर, एंड एक चीज़ इन्होंने <clears throat> change करी है, ठीक है, वेरीफाई करी है, वो है यहाँ पर 9.5। पिछली बार लिखा आया था 9.56 से मल्टीप्लाई करो सी जी पी ए को, ठीक है। तो वो चीज़ अगर आप लोगों ने ऑलरेडी कर दी है 9.56 से, तो एक बारी फिर से जाके 9.5 हमें करना है, ठीक है, उसको एडिट करना है। तो यहाँ पर उन लोगों से गलती हुई है, ऑब्वियसली यार गलती हो जाती है, काफ़ी प्रेशर रहता है, वर्कलोड रहता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उनसे गलती हुई है तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो 9.56 उन्होंने यहाँ पर लिखा था, हमें 9.5 से ही करना है, जैसे हम ऑलरेडी हमेशा से ही करते आ रहे हैं, ठीक है, वैसे ही करना है। तो यहाँ पर देखो काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम है, क्योंकि काफ़ी बच्चों का जो रिज़ल्ट आता है वो एस जी पी ए के अंदर आता है, अगर वो अदर यूनिवर्सिटीज़ से हैं, D U वाले हैं तो वो इजीली कर सकते हैं, काफ़ी बच्चों का तो रिज़ल्ट ही नहीं आया है। तो इन सारी चीज़ों पे आज अभी हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। तो ये वो वाला नोटिस है, एक बार इसको नोटिस को देख लेना, ध्यान से पढ़ लेना। एंड डेट आपकी क्या होने वाली है एडिट करने की, 11 सितंबर होने वाली है, एंड उसके बाद ऑब्वियसली डेट निकल आएंगी हमारे एग्जाम्स की, एंड <clears throat> then exam होंगे। तो कुछ ऐसी चीज़ें जो आप अपडेट कर सकते हो, तो वो क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे आप अपडेट करोगे, वो अभी हम देखते हैं, ठीक है। एक बारी ध्यान रखना, इसमें मैं सारी चीज़ें बताऊंगा, कोशिश करूंगा कि सारे जो आप लोगों ने टेलीग्राम पर, अ, क्वेरीज पूछी है वो यहाँ पर रिजॉल्व हो जाए, ठीक है। तो ये डाउनलोड कर लिया हमने। डाउनलोड करने के बाद आपको login करना है, अगेन login करना है, login करते हैं एक सेकेंड, अपने डैशबोर्ड पर जाना है, मैंने ऑलरेडी login कर रखा है। तो यहाँ पर कुछ आपका ऐसे करके डैशबोर्ड खुल जाएगा। Then again आपको कहाँ जाना है, अपडेट मार्क्स पर जाना है, ठीक है, ये वाली चीज़ पे जाना है, इसको अपडेट करना है। अब अभी मैं बता रहा हूँ जिन लोगों के पास मार्कशीट है, जिन लोगों के पास आ चुका है उसका रिजल्ट निकल के, तो कैसे अपडेट करेंगे वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी का नाम, बी कॉम या बी कॉम ऑनर्स और ईयर ऑफ पासिंग लिखना है यहाँ पर, ठीक है। ये यहाँ पर आपको प्रोसीजर बताया गया है कि कैसे आप लोग परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे अपने सी जी पी ए को, ठीक है। बहुत आसा-, आसान है, यहाँ पर आप पढ़ के कर सकते हो। बट बेसिक चीज़ क्या है जो यहाँ पर चेंज हुई है, जो मतलब अगेन वही आई है, आया है, वो है 9.5 से मल्टीप्लाई करना सी जी पी ए को। तो अगर आप लोगों ने 9.56 से कर दी होगी पहले, तो एक बारी फिर से 9.5 कर दो, ठीक है, ठीक कर लो उसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हो जाती है ऐसी प्रॉब्लम, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। <clears throat> अगेन अब काफ़ी बच्चों को ये भी आया कि आ, करें, मतलब किसके लिए बेनिफिशियल है ये सारी चीज़ें, तो देखो जो मेरिट बेस पर लेता है एडमिशन उनके लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है अपने मार्क्स को अपडेट करना, तो प्लीज़ कर लेना। अब जिन बच्चों ने ऑलरेडी पहले कर लिया है, जो पहले चांसेस मिल रहे हैं एडिट करने के लिए, उनको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ सही पड़ा होगा उन लोगों के लिए, उन्होंने क्योंकि पहले मार्क्स अपडेट कर लिए होंगे, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, क्योंकि आपने ऑलरेडी कर रखे हैं, है ना, मार्क्स वगैरह अपडेट कर रखा है, तो आप, आपको कुछ नहीं करना है देन, ठीक है, आप सिर्फ फाइन हो, कुछ नहीं करना है। देन अब जिन लोगों का रिज़ल्ट आ चुका है, ठीक है, अभी रिसेंटली ही आया है मान लो, तो उन लोगों को अपडेट करना पड़ेगा अपने सारे मार्क्स वगैरह, ठीक है। तो वो यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे सी जी पी ए से मल्टीप्लाई करके 9.5 को हम परसेंटेज कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अब बात कर लूँ उन लोगों की जिनका you know S G P A के अंदर आता है, तो उनके सेमेस्टर वाइज एस जी पी आते हैं, ठीक है, यहाँ पर दिख रहा होगा आपको सेमेस्टर वाइज। अब सेमेस्टर वाइज से ही हम क्या करते हैं, सी जी पी ए को कंप्यूट करना पड़ता है। इन दोनों को प्लस करो, first semester and second semester वाले को प्लस करके डिवाइडेड बाय टू कर दो, हमारे पास सी जी पी ए निकल कर आएगी फर्स्ट ईयर की। Similarly third sem and fourth sem का प्लस करके एस जी पी ए को डिवाइड कर दो टू से, ये निकल आएगा C G P A second year की। ऐसे ही थर्ड ईयर की निकल आएगी, तो तीनों की निकल आई। अब इसको इंटू नाइन पॉइंट फाइव कर दो, परसेंटेज निकल आएंगे तीनों सालों के, फर्स्ट ईयर के, सेकेंड ईयर के, थर्ड ईयर के, ठीक है। अब ग्रैंड सी जी पी ए भी पूछा था किसी बच्चे ने मुझसे, तो ग्रैंड सी जी पी ए यहाँ पर आपको मार्कशीट में लास्ट में लिखा आएगा कि ये है आपका ग्रैंड सी जी पी ए। इसी, इसी से ही हमें क्या निकालना है, हमारा ग्रैंड एग्रीगेट परसेंटेज या फिर ग्रैंड परसेंटेज निकालना है, ठीक है। तो ग्रैंड सी जी पी ए को इंटू नाइन पॉइंट फाइव करके हमारे पास परसेंटेज आ जाएगा, ठीक है, ग्रैंड परसेंटेज या फिर एग्रीगेट परसेंटेज। और हमें पॉइंट के टू डेसिमल्स लेने हैं, पॉइंट के बाद वाले सिर्फ टू डेसिमल्स तक ही लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपडेट कर सकते हो, बिल्कुल सारी मैंने सारी चीज़ें बता दी है। अब उन लोगों का जिन लोगों का रिजल्ट ही नहीं आया अब तक, तो ऑब्वियसली अब वो क्या कर सकते हैं, वो कुछ नहीं कर सकते, वो अपडेट नहीं कर पाएंगे अपना मार्क्स, ठीक है। रिजल्ट अवेटेड ही उन्हें लिखना पड़ेगा, ठीक है, और यहाँ पर उनका मार्क्स वगैरह अपडेट नहीं हो पाएगा। सिंपल सी चीज़ है, क्योंकि रिजल्ट ही नहीं आया भाई, हम मार्क्स कहाँ से अपडेट कर लें, है ना, सिंपल है। तो आगे यहाँ पर ट्वेल्थ का देखना है। ट्वेल्थ में आपको इंग्लिश को you know include करना है, बेस्ट फाइव को लेकर चलना है जिसमें इंग्लिश मैंडेटरी है, बाकी आप लोग अपने अदर फोर चूज़ कर लो और उसके हिसाब से आप लोग निकाल सकते हो अपने परसेंटेज। कैसे, मार्क्स ये बनेंगे divided by total marks. Total marks इतने हो गए, पाँच सब्जेक्ट है ना, तो पाँच सौ हो गए इंटू हंड्रेड, तो इससे आपके पास परसेंटेज निकल आएगा अपनी ट्वेल्थ का, ये भी लिख लेना।
ठीक है। तो ऐसे करके आप लिख सकते हो। देन यहाँ पर इसको आपको क्लिक करना है, I have read the instruction वगैरह वगैरह। इसको क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर अपना सारी चीज़ें डाल सकते हो, ठीक है। नीचे मैं नहीं कर रहा हूँ प्राइवेसी कंसर्न के लिए, तो नीचे वही सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई है, थर्ड ईयर का, फर्स्ट ईयर का, लास्ट मतलब सेकंड ईयर का एंड टोटल हमारा परसेंटेज, वो सारी चीज़ें भरनी है, प्लस टू की परसेंटेज भरनी है एंड देन सबमिट करना है, अपडेट करना है। सिंपल अपडेट कर दोगे, सबमिट कर दोगे, देन अगेन आप लोग यहाँ पर आ जाओगे, ठीक है। इसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो, अगर आपको अपनी सेंटर की प्रेफरेंस चेंज करनी है, सेंटर की प्रेफरेंस का मतलब क्या है, जहाँ पर आपका एग्ज़ाम होने वाला है, वो प्रेफरेंसेस चेंज करनी तो वो कर सकते हो, ठीक है। एग्ज़ाम की कैटेगरी चेंज करनी तो वो कर सकते हो, जैसे कि बी कॉम ऑनर्स आपने कर दिया हो गलती से और अगर आपका बी कॉम प्रोग्राम होगा तो वो कर सकते हो। एंड आप लोग प्रेफरेंसेस कॉलेजेस की भी चेंज कर सकते हो। काफ़ी लोग कह रहे हैं नहीं हो पाएगी, बट हो पा रही है, मैंने भी ऑलरेडी कर दिया है, ठीक है। चेंज तो नहीं किया है, मेरी वही है, बट हो हो रहा है, मैंने चेक कर लिया था, ठीक है। तो अपडेट एप्लीकेशन पर क्लिक करना है, यहाँ पर अपडेट एप्लीकेशन पर क्लिक करना है और ये सारी चीज़ें आप लोग you know कर सकते हो। नीचे बिल्कुल you know privacy concern के लिए मैं नहीं दिखा रहा हूँ, तो सारी चीज़ें उसको आप लोग क्या करोगे, अपडेट कर सकते हो। अब एक और चीज़ आ रही है यहाँ पर, एक और you know problem आ रही है काफ़ी बच्चों को, वहाँ पर सी जी पी ए है एंड परसेंटेज भी लिखा हुआ है, तो मतलब डिग्री के साइड में, तो यहाँ पर डिग्री है बी कॉम या बी कॉम ऑनर्स, ठीक है, यहाँ पर भी B com B com honours जो भी है। यहाँ पर जो मार्क्स ऑब्टेन्ड है, मतलब कि यहाँ पर जो चीज़ आएगी वो सी जी पी ए आएगी, उसमें टेंशन मत लो आप, आपने मार्क्स में लिख दिया है, कर दिया है अपडेट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर सिंपल सी जी पी ए ही आएगी, यानी कि टेन, टेन में से जो आपकी सी जी पी ए बन रही है लेट्स से सेवन पॉइंट फाइव सेवन करके कुछ, तो वो यहाँ लिख दो, देन आपका अगेन वही आएगा। और अगर आपका रिजल्ट अवेटेड है अभी भी, तो यहाँ पर रिजल्ट अवेटेड लिख देना, सिंपल। और नीचे आएगा एग्ज़ाम कैटेगरी कोड, उसको ज़रूर फिल कर देना दोबारा से, क्योंकि दोबारा से करना पड़ेगा वो, क्योंकि आप एडिट वाले सेक्शन के अंदर हो। देन अगेन आएगा क्या कि अपने एग्ज़ाम सेंटर की प्रेफरेंस को भरो, देन देन अगेन वो भरो, ठीक है। भरने के बाद सबमिट करोगे, सबमिट करने के बाद आपकी कॉलेज प्रेफरेंसेस आ जाएगी, उसको भी आप चेंज कर सकते हो। देन सबमिट करोगे, उसके बाद लिखा आएगा कि भाई क्लोज हो चुकी है application process, thank you so much, ऐसे कुछ करके, तो वो इसका मतलब है कि हो गया, चेंज हो गया, आपका अपडेट हो चुका है, ठीक है। तो ऐसे आपको करने है और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इतना ज़्यादा पैनिक मत किया करो, ठीक है। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया तो नहीं भर पाओगे आप, ऑब्वियस सी बात है, कैसे भरोगे यार, रिजल्ट अवेटेड ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। और रिजल्ट आ गया है तो मार्क्स अपडेट कर दो। एंड अगर आप दूसरी यूनिवर्सिटी से हो, एस जी पी ए के अंदर है, तो सी जी पी ए में कन्वर्ट करके इंटू नाइन पॉइंट फाइव करके परसेंटेज में कन्वर्ट कर दो, ठीक है। मतलब इतना स्ट्रेस मत लो यार, सिंपल चलो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो thank you so much, hopefully मैंने थोड़ा बहुत क्लियर कर दिया होगा यहाँ से, और अब इतना मतलब टेंशन मत लेना, सही होगा सीन, ठीक है। थैंक यू सो मच, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।